आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, क्वेश्चन में पूछ रहा है कि हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है, ये रिएक्शन Given है, हमें एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन Given है, हर एक का अलग अलग, और हमें एंट्रोपी भी Given है। तो देखो जो रिलेशन इनको लिंक करेगा वो क्या होगा, हमें पता है जो फेमस है Delta जी नॉट किसके इक्वल होता है, delta H naught minus T delta S, और इसकी हेल्प से हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालेंगे, ठीक है ना। तो देखो अगर पहले मुझे क्या निकालना है, Delta एच और DeltaS पता होना चाहिए, तो हमें Delta एच नॉट फॉर्मेशन इन सब टर्म्स का Given है। तो पहले मैं नेट Delta एच नॉट निकालूंगी। तो देखो पहले रिएक्शन लिखते हैं अपनी, NO gas plus half O two, ये मेरी गैस है और ये है मेरी रिएक्शन इक्विलिब्रियम में। तो ये क्या होगा, जो हमारा एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कैसे निकालूंगी, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। तो देखो यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट क्या है, formation for the NO2 minus, यहाँ पे क्या आएगा, फॉर्मेशन हमारा एंथैल्पी का किसके लिए, NO के लिए, प्लस हाफ आगे आ जाएगा जो हमारा स्टॉक्योमेट्री होता है O2 के लिए, ठीक है ना। तो ये हमने क्या लिख ली, स्टैंडर्ड। अब मैं इनकी वैल्यूज पुट कर देती हूँ। तो देखो NO2 की कितनी वैल्यू Given है हमें, NO2 की Given है 33.8, तो हम इसको लिख लेते हैं 33.8 minus bracket for NO, NO के लिए वैल्यू Given है 90.4 प्लस ऑक्सीजन के लिए कितना हो जाएगा 0। और आप पूछेंगे कि इसका रीज़न क्या है, क्योंकि देखो यहाँ पे हमारा क्या प्रेजेंट है O2, और कोई भी एलिमेंट जब स्टैंडर्ड स्टेट में होता है, जैसे मैं बोल सकती हूँ सॉलिड कार्बन, मेरी O2 गैस, ऑक्सीजन गैस, तो जो इनकी स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन होती है वो होती है 0। क्यों? क्योंकि इनका कोई चेंज इन्वॉल्व नहीं है जब ये फॉर्म हुआ है। तो जो भी हमारे स्टैंडर्ड स्टेट में प्रेजेंट होते हैं उनकी फॉर्मेशन एंथैल्पी होती है मेरी 0, ठीक है। तो यहाँ पे ये 0 हो गया। तो जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगी तो ये मेरी जो वैल्यू आएगी वो आएगी किसके इक्वल, ये आएगी मेरी equal around minus fifty six point six, minus fifty six point six. ये क्या आ गया हमारा, ये सारी यूनिट्स किलो जूल में थी, तो ये आ जाएगा किलो जूल पर मोल। यहाँ से हमने निकाल लिया enthalpy of formation for the reaction. तो देखो जब मैं ये वैल्यूज पुट करूंगी हमारे जो रिएक्शन है तो क्या होगा, देखिए minus fifty six point six minus temperature कितना Given है, अगर टेम्परेचर Given है, चलो अगर नहीं Given होता तो हम रूम टेम्परेचर ही लेते हैं, ये 298 ही मुझे Given है, और ये मल्टीप्लाई किससे होगा हमारा DeltaS नॉट से, वो कितनी Given है मुझे, कितनी Given है माइनस सेवेंटी पॉइंट एट, ठीक है। एक बार इसको थोड़ा क्लियरली लिख लेते हैं, minus fifty six point six minus two ninety eight multiplied by negative value of कितना है मैग्नीट्यूड 70.8 का, ठीक है ना। तो ये देखिए 56.6 जो मुझे Given है वैल्यू ये किलो जूल में है, तो इसको मैं पहले जूल में कर लेती हूँ, minus fifty six point six into ten raise to the power three, ठीक है, minus two ninety eight और ये मल्टीप्लाई में मेरा माइनस सेवेंटी पॉइंट एट से। तो जब मैं इसको कैलकुलेट करूँगी नेगेटिव नेगेटिव तो क्या हो जाएगा, ये हो जाती है वैल्यू कितनी होगी, minus five six six zero zero और ये प्लस हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, और ये किसके इक्वल होता है 21098.4, और जिसका फाइनल वैल्यू आता है डेल्टा जी का, नॉट का सॉरी, माइनस three five five zero one point six joule पर मोल। यहाँ से हमने क्या निकाल लिया, डेल्टा जी नॉट, और हमें क्या पूछा है क्वेश्चन में, हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, तो जो हमारी वैल्यू होती है क्या होती है, delta G naught minus two point three zero three R T log K C, और यहाँ से अगर मुझे के सी की वैल्यू निकालनी है तो पहले लॉग के सी की वैल्यू आएगी, तो ये डेल्टा जी नॉट अपॉन में मेरा ये माइनस है 2.303 आर टी। अब जो वैल्यूज हमने निकाली है वो डायरेक्टली पुट कर दो, तो ये क्या है यहाँ पे बाहर माइनस है और ये कितना है minus three five five zero one point six upon two point three zero three R की वैल्यू मेरी 8.314, टेम्परेचर 298। तो ये है मेरा किसके इक्वल, लॉग के सी के। तो ये नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल होके पॉजिटिव हो जाएगा, और जो ये कैलकुलेट करने के बाद मैग्नीट्यूड आता है वो आता है हमारा 6.222। ये वैल्यू आ गई मेरी लॉग के सी की। और अगर मुझे के सी की वैल्यू निकालनी है तो हम इसको कैसे करते हैं, ये 10 की पावर में चला जाता है 6.222। तो जब मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगी तो मेरा आंसर आएगा 1.67 into ten raise to the power six. और ये क्या आ गया, ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन में जो पूछा था इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कितना होगा, तो वो आ गया हमारा कितना 1.67 into ten raise to the power minus six. This is the final answer. ठीक है, तो बस हमें दो रिलेशन पता होना चाहिए, ये जो सबसे फेमस हमारा गिब्स फ्री एनर्जी, एंथैल्पी और एंट्रोपी के बीच में होता है, और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को हम डेल्टा जी नॉट से कैसे लिंक करते हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।